भारत के मध्य Punjab में एक तूफान चल रहा था। साल था उन्नीस सौ अठासी और सिख धर्म का सबसे पवित्र मंदिर स्वर्ण मंदिर एक ऐसे संघर्ष का केंद्र बनने वाला था जो पूरे देश को हिला कर रख देगा। Operation Black Thunder एक मिशन जो गोपनीयता से भरा हुआ था और खतरे से भरा था। ऐसा क्या किया था के पी एस गिल और ajit doval ने कि Operation Black Thunder की सफलता के लिए आज भी उसको माना जाता है। ठीक चार साल पहले वो ऑपरेशन ब्लू स्टार की गूंज अभी तक हवा में थी। उस खूनी टकराव के घाव ठीक होने भी शुरू नहीं हुए थे कि इतिहास खुद को दोहराने के लिए धमकी देने लगा। लेकिन इस बार भारत सरकार एक अलग अंत लिखने जा रही थी। नौ मई उन्नीस सौ अट्ठासी को जैसे ही सुबह हुई, अमृतसर की सड़कें खामोश हो गईं। हवा प्रत्यक्ष बन गई थी। तीर्थयात्रियों को और स्थानीय लोगों को समान रूप से आभास हो गया था कि कुछ बड़ा होने वाला है। उन्होंने इस बात का अंदाजा नहीं था कि स्ट्रैटेजिक प्लानिंग और एग्जीक्यूशन में एक मास्टर क्लास देखने को उन्हें मिलने वाली है। उसके बाद दस दिनों तक घेराबंदी हुई, जिसे देश और दुनिया को कैप्टिव कर दिया। स्वर्ण मंदिर की पवित्र दीवारों के भीतर बिल्ली और चूहे का खेल बहुत जोखिम भरा चला, लेकिन अपने एक्सेप्शन से अपोजिट Operation Black Thunder एक उद्देश्य ब्लडशेड को कम करने में और पवित्र स्थल की पवित्रता को बनाए रखने में सफल रहा। घड़ी टिक टिक करके चल रही थी, दुनिया ने सांसें रोक रखी थी। क्या भारत क्या भारतीय सुरक्षा बल सफलता को पा पाएगी या फिर से असफल हो जाएगी? क्या वे स्वर्ण मंदिर को एक बार फिर से युद्ध क्षेत्र में बदलने में, आतंकवादियों को बाहर निकालने में सक्षम होंगे या नहीं होंगे? जैसे ही हम Operation Black Thunder की इंटरमेसी में उतरते हैं, करेज, स्ट्रेटजी और रिडेम्पशन की कहानी के लिए खुद को तैयार कर लेते हैं। यह सिर्फ एक सैन्य अभियान की कहानी नहीं है, पर पिछली गलतियों से सीखने की शक्ति और कानून की व्यवस्था बनाए रखने की, धार्मिक भावनाओं को सम्मान करने की एक नाजुक संतुलन का प्रमाण भी है। Welcome to the untold story of Operation Black Thunder, a turning point in the terrorism of Punjab. उन्नीस सौ अस्सी के दशक के अंत में ajit doval खालिस्तानी विद्रोह से निपटने के लिए भारतीय Punjab की सीमा में घुस गए थे, वापस आ गए थे, जो उस समय भारत की घरेलू सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बना हुआ था। Punjab खालिस्तानी आतंकवादियों के खौफ से सिसक सिसक कर दम तोड़ रहा था और उस वक्त उन आतंकियों का हेडक्वार्टर कह लो आप या उनकी पनाहगाह वो बन चुका था अमृतसर का हरमिंदर साहिब या golden temple. इस ऑपरेशन के दौरान ajit doval एक खालिस्तानी आतंकी के भूमिका में और golden temple के अंदर रहे। ये कहानी है मई उन्नीस सौ अट्ठासी में खालिस्तानी आतंकवादियों के खिलाफ Operation Black Thunder to की।
ऑपरेशन ब्लू स्टार एक जून उन्नीस सौ चौरासी से दस जून उन्नीस सौ चौरासी तक चला। इस ऑपरेशन का मकसद था हरमिंदर साहब के अंदर छुपे हुए आतंकवादी जरनैल सिंह भिंडरवाला को बाहर निकालना या उसको पकड़ना। भिंडरवाला उस ऊंचाई पर कैसे पहुंचा, क्या पॉलिटिकल सिचुएशंस थी और किन बातों के, के चलते ये इतना बड़ा आतंकवादी बना, इस पर मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि वीडियो उसलिए नहीं है। ऑपरेशन ब्लू स्टार एक बहुत ही अनप्लान्ड ऑपरेशन साबित हुआ था। हालांकि security forces भिंडरवाले को मारने में कामयाब रही थी, पर कई पैमानों पर यह ऑपरेशन फेल साबित हुआ। आप ऐसा कह सकते हैं कि यह ऑपरेशन एक बहुत ही बड़ी नाकामयाबी थी और इसके सबूत और इसके ऑपरेशंस की पूरी अगर आप देखें तो दुनिया भर में इसकी कई जगह कई इसको बुरा बोला गया, इसको एक फेल्ड ऑपरेशन माना गया। army की बहुत ही खराब इमेज इससे हमारी डेवलप हुई। इस ऑपरेशन में काफी निर्दोष सिविलियंस ने अपनी जान गंवाई। वहीं जब लगा कि ऑपरेशन फेल हो रहा है तो गोला बारूद इतना इस्तेमाल किया गया कि हरमिंदर साहिब को भी काफी नुकसान हुआ। इसका रिपरकशन ये हुआ कि सिख लोगों की भावनाओं को काफी ठेस पहुंची और ये एक बहुत बड़ी वजह बनी Punjab में आतंकवाद और बढ़ने की। इसी बात का बदला लेने के लिए इंदिरा गांधी, जो कि उस वक्त की प्रधानमंत्री थी, उन्हें उन्हीं के सुरक्षा कर्मियों ने गोली मार दी। फिर दंगे हुए और देश अस्थिर हो गया। इन सब के बीच Punjab का आतंकवाद कम होने की बजाय और बढ़ने लगा, खालिस्तान की डिमांड और बढ़ने लगी और ऐसे हालात हो गए कि मान लो Punjab में सब कुछ बिगड़ चुका है। हालात यहां तक बिगड़ गए कि लोगों ने अंधेरा होते ही घर में दुबकना सही समझा। हर दिन Punjab के जगह जगह आतंकी हमले होते, अलग अलग जगहों से खबरें आती, जो लोग आतंकियों को सपोर्ट करते या उनकी मुखबिर करते उनको मार दिया जाता। पुलिस मानो नाकाम साबित हो रही थी, क्योंकि वारदात इतनी हो रही थी कि पुलिस को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें और किसे पकड़ें और कहां जाएं। देश में इस स्थिरता के पीछे पाकिस्तान का भी एक बहुत बड़ा हाथ माना जाता है और क्यों ना हो, उन्हें जब मालूम है कि देश स्थिर है और एक ऐसी जड़ से स्थिर है जिसको वो और हवा दे सकते हैं, तो उन्होंने वही किया, इस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फंडिंग शुरू करी। अब कोई एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं बल्कि बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस थे जो Punjab में काम कर रहे थे। Punjab के ऐसे लोग जो कि कनाडा, यू के, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में सेटल्ड थे, उन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए डोनेशंस तैयार करते थे, उनके लिए डोनेशंस लाते थे और हवाला के रास्ते उन आतंकवादी ऑर्गेनाइजेशंस तक वो फंडिंग पहुंचाई जाया करती थी। ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद Punjab के आतंकवाद में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ। हर उम्र के लोग, खास तौर पर यंग लड़के, यंग लोग इन ऑर्गेनाइजेशंस को ज्वाइन करने लगे। उन्हें पाकिस्तान वाले Punjab के एरिया में ट्रेनिंग दी जाती और फिर उनको Punjab के प्रांत में भेज दिया जाता वहां पर आतंकवादी गतिविधियों को पूरा करने के लिए। और आतंकवादी गतिविधियां किसी पर्टिकुलर लोगों को नहीं बल्कि कॉमन लोगों के लिए वो आतंकवादी गतिविधियां होती।
और वो सब उनको अंजाम देने के बाद फिर वो golden temple में छुप जाया करते, क्योंकि वो ये बात जानते थे कि ऑपरेशन ब्लू स्टार वाली गलती अब सरकार दोबारा नहीं करेगी, हरमिंदर साहब पे कभी हमला नहीं करेगी। और इस बात का फायदा उठाते हुए टेररिस्ट वहां छुपने लगे, या ये कहो कि golden temple उनकी एक पनाहगाह बन गई। पर जब पानी सर से ऊपर निकलने लगा तो एक बार फिर सरकार ने डिसाइड किया कि इन आतंकवादियों को golden temple से बाहर लाना होगा, और इसके लिए शुरू हुआ operation black thunder. तीस अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को golden temple में लगभग दो सौ आतंकवादी छुपे हुए। के पी एस गिल, जो कि उस वक्त के Punjab के डी जी पी थे, उन्होंने इस ऑपरेशन को हेड किया। इस ऑपरेशन में पुलिस के अलावा तीन सौ national security गार्ड और सात सौ बॉर्डर security फोर्स के लोग, उन्होंने इसमें भाग लिया। इस इस ऑपरेशन में एक शख्स की जान गई और दो लोग घायल हुए और पूरे दो सौ आतंकवादियों को अरेस्ट कर लिया गया। हालांकि उन सबको कुछ ही महीनों बाद छोड़ दिया गया क्योंकि उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिले, पर वो ऑपरेशन एक तरह का सक्सेसफुल ऑपरेशन था। ये ऑपरेशन बस सात घंटे चला, पर इसने पॉलिटिकली बहुत ज्यादा उथल पुथल मचा दी। सरकारें गिर गईं, कुछ नेताओं को रिजाइन करना पड़ा और बहुत कुछ उथल पुथल हुआ। और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के चलते Punjab के आतंकवाद में कोई कमी नहीं आई और ना ही golden temple में आतंकवादियों के छुपने में कोई कमी आई, बल्कि ये चीजें और बढ़ने लगी। नॉर्मलाइज करने के लिए सरकार के प्रयासों के बावजूद आतंकवादी समूह एक बार फिर स्वर्ण मंदिर में घुसपैठ कर चुके थे। एक और खूनी टकराव का खतरा मंडरा रहा था, लेकिन इस बार सरकार बहुत स्थिर और बहुत समझदारी से इसको हैंडल करने के लिए बाध्य थी। के पी एस गिल ये बात जानते थे कि केवल बल प्रयोग करने से बात नहीं बनेगी और इस बार स्ट्रेटेजिकली स्ट्राइक करना होगा। प्लान ऐसा बनाना था कि बिना गोली चलाए, बिना हरमिंदर साहब को नुकसान पहुंचाए हुए आतंकवादियों को बाहर निकालना था और Punjab से आतंकवाद को खत्म भी करना था। ऐसे में जरूरत थी स्ट्रेटेजिकल प्लानिंग की, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर की और इंटेलिजेंस सपोर्ट की। ऐसे में एंट्री होती है ajit doval जी की। उससे पहले वो पाकिस्तान में पोस्टेड थे और उनके आ, उनके पहले जो हार्डलैंड ऑपरेशंस की वजह से उनको Punjab में काफी आ, उनका पहले नाम भी था, तो उनको तुरंत Punjab बुलाया गया। Ajit doval अपने इंटेलिजेंस और अपने स्ट्रेटेजिकल प्लानिंग के लिए जाने जाते हैं और इस बार भी उन्होंने वैसा ही किया। पहले कुछ दिन तो वो केवल रिक्शा वाला बनकर अमृतसर के हरमिंदर साहिब के आसपास घूमने लगे और आसपास की सारी पोजीशंस और इंटेलिजेंस उन्होंने गैदर की। उसके बाद जरूरत थी यह पता लगाने की कि हरमिंदर साहब के अंदर कितने आतंकी हैं, उनकी पोजीशंस क्या हैं, उनका प्लान क्या है। ऐसे में जरूरत थी कि कोई golden temple के अंदर जाकर इंटेलिजेंस को प्रोवाइड कराए।
इस बीच Punjab पुलिस, पैरामिलिट्री फोर्सेस ने हरमिंदर साहब को हर तरफ से घेर रखा था। Golden Temple के अंदर साठ से ज्यादा आतंकवादी थे जो कि जसबीर सिंह रोड की अगुवाई में वहां पर किलाबंदी करके बैठे हुए थे पूरे Golden Temple को। वो बाहर से आने वाली हर एक गोली का जवाब देने के लिए तैयार थे। Ajit Doval अंदर की इंफॉर्मेशन चाहते थे और ऐसे में उन्होंने खुद ही अंदर जाने का फैसला लिया। उन्होंने दाढ़ी बढ़ाई, बाल बढ़ाए और फिर सरदार का रूप लेकर वो हरमिंदर साहब के अंदर दाखिल हो गए। उन्होंने अंदर जाकर अपने आप को पाकिस्तान से आया हुआ एक एजेंट बताया और ये कहा कि वो उनकी मदद करने के लिए यहां आए हैं, पाकिस्तानी I S I ने उनको वहां पे भेजा है। उन्होंने उन आतंकियों को यह विश्वास दिला दिया कि वह टेम्पल के अंदर बाहर होकर उन्हें बाहर की सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे ताकि वो अंदर अपने स्ट्रैटेजी के लिए फोर्सेस से लड़ने के लिए तैयार हो सके। क्योंकि वो Ajit Doval साहब काफी वक्त से Punjab में तैनात थे, इसलिए उनका उर्दू बोलने का लहजा, उनका पाकिस्तानी लोगों की तरह बात करने का तरीका, वो सब इतना परफेक्ट था कि वहां पे अंदर छुपे हुए आतंकवादियों को ये बिल्कुल लगा कि ये पाकिस्तानी आतंकवादी ही है। Ajit Doval उनके साथ अंदर रहकर ये समझ गए थे कि अंदर हरमिंदर साहब के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वहां का पानी और बिजली, क्योंकि वहां पे पानी और बिजली आतंकवादियों को चौबीस घंटे मिल रहा था, उनको वहां से बाहर निकालना बहुत कठिन था। इसलिए उन्होंने बाहर आकर के पी एस गिल को यह बताया कि सबसे पहले Golden Temple के अंदर पानी और बिजली सप्लाई काट देनी चाहिए। इस पूरे ऑपरेशन में एक हज़ार security forces के अलावा मंदिर को जो घेरे हुए थे उसके अलावा स्नाइपर्स भी चारों तरफ तैनात किए गए थे। अब हुआ यह कि क्योंकि जब पानी और बिजली काट दी गई और मई का महीना था और Golden Temple में बहुत ज्यादा जब गर्मी पड़ने लगी तो आतंकवादियों को प्यास बुझाने के लिए मजबूरन Golden Temple के बीच में बने लेक में पानी भरने के लिए जाना होता था। ऐसे में आतंकवादी बाल्टी लेकर तेज दौड़कर वहां पे पानी लेने जाते थे और फिर वहां से वापस आते थे, पर हमारे स्नाइपर्स इसी मौके का इंतजार करते थे और जैसे ही आतंकवादी बाल्टी लेकर निकलते थे उन्हें स्नाइपर्स जो है होते थे वो उन आतंकवादियों को गोली मार दिया करते थे। और इन सब बातों से वो आतंकवादी अंदर बहुत डिमोटिवेट हो रहे थे, उन्हें बहुत खतरा महसूस हो रहा था और Ajit Doval जो कि अंदर थे वो उनको और ज्यादा डरा रहे थे, उनको बार बार बता रहे थे कि army जो बाहर है वो पूरी तरह तैयार है और कभी भी ब्लू स्टार जैसा ऑपरेशन कर सकती है और इस बार शायद army का मोटिव ये है कि वो किसी को भी अंदर छोड़ेंगे नहीं, ऐसी कोई गलती नहीं करेंगे। ऑपरेशन ब्लू स्टार में एक सबसे बड़ी कमी थी कि उसमें मीडिया को दूर रखा गया था, मीडिया को सब सब कुछ छुपाया गया था। तो उसमें क्या था कि मीडिया जो भी छाप रही थी वो प्रिडिक्शंस के हिसाब से छाप रही थी, जो उनको इधर उधर की कहानियां मिल रही थी उनके हिसाब से छाप रही थी।
Operation black thunder में इस बात का पूरा ध्यान रखा गया और मीडिया टीम, जर्नलिस्ट की टीम को साथ रखा गया और उन्हें ग्राउंड जीरो की एक एक अपडेट्स दी गई। इससे फायदा यह हुआ कि आम जनता तक एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन पहुंची। उनके साथ मिलने से यह हुआ कि लोगों को अफवाहें फैलना बंद हो गई, लोगों को पता था कि आर्म फोर्सेस क्या कर रही हैं। फिर तेरह मई को आई बी के सहायक निदेशक निश्चल संधू ने खुद प्रेस रिपोर्टर बनकर अंदर आतंकवादियों से टेलीफोन पर बात की। उनके अनुसार आतंकवादी हताश लग रहे थे, डीमोटिवेटेड लग रहे थे, इसलिए उन्होंने ये सुझाव दिया उनसे कि वो कुछ बीच का रास्ता निकालें और इस सुझाव के लिए आगे जाके के पी एस गिल ने भी उनसे बात की। सिंह ने बताया कि अगले दिन उग्रवादियों ने गिल के साथ बात की और फिर वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बात की। इन आतंकियों का मनोबल टूटने के पीछे कहा जाता है कि ajit doval साहब का सबसे बड़ा हाथ था। वो अंदर रहकर उनका मनोबल इस तरीके से तोड़ रहे थे कि आतंकवादियों को लग रहा था कि बस अब हम यहाँ पे मर ही जाएंगे, हमें यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते। Ajit doval के मिशन इतने खुफिया होते हैं कि आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि उनके NSA के चीफ बनने से पहले तक कभी भी ये बात सामने नहीं आई, कभी बात डिस्क्लोज नहीं की गई कि operation black thunder में ajit doval जो सरदार का रूप लेके अंदर थे, ये बात आज तक कभी बाहर नहीं आई थी। ऐसे में बताते हैं कि उस वक्त कुछ जो प्रेस रिपोर्टर्स से बात की गई, वो कहते हैं कि हमने वहां पे इतनी कवरेज की पर हमें कभी पता नहीं पड़ा कि ajit doval वहां पर अंदर थे। उनको इस बात से विश्वास ही नहीं होता। ajit doval का इंटेलिजेंस और उनका वे ऑफ वर्किंग इतना ज्यादा स्ट्रांग है। डोवाल की मौजूदगी बहुत ही खुफिया रखी गई थी और इस बात का खास ध्यान रखा गया था कि केवल कुछ सीनियर ऑफिसर्स के अलावा किसी को यह बात की खबर ना हो कि ajit doval वहां पे अंदर मौजूद है, क्योंकि ऐसे में उनकी जान को खतरा हो सकता था। आखिरकार अठारह मई के दिन आतंकवादियों ने सरेंडर का मन बना लिया। लाउड स्पीकर पर उन्हें सरेंडर करने के लिए डायरेक्शंस दिए जाने लगे, उन्हें बताया जाने लगा कि उन्हें किस ओर मुड़ना है, किस ओर जाना है, ऐसे करके उनको सारा बताया गया। फाइनली दो सौ से तीन सौ आतंकवादियों ने सरेंडर किया और इकतालीस आतंकवादियों की जान गई टोटल पूरे ऑपरेशन में। कुछ बड़े आतंकवादियों ने साइनाइड खाकर अपनी जान दे ली, जिनकी डेड बॉडीज बाद में मंदिर से बरामद हुई। Operation black thunder केवल इसलिए सक्सेसफुल नहीं था कि वहां वह हरमिंदर साहब को वहां पे कोई नुकसान नहीं पहुंचा, कोई वहां की भावनाओं को नुकसान नहीं पहुंचा, बल्कि इसलिए भी क्योंकि उसके बाद Punjab का आतंकवाद ही खत्म हो गया। जब वो आतंकवादी बाहर आ रहे थे, उनमें से कुछ आतंकवादियों ने जो उनको डायरेक्शंस दिए जा रहे थे उस डायरेक्शन को छोड़ के उन्होंने दूसरा डायरेक्शन लिया और वो जो हरमिंदर साहब का जहां पे ग्रंथ रखा होता है वो वहां घुस गए, golden temple के मेन अंदर घुस गए। कहा जाता है कि लाउड स्पीकर पर उनको लगातार निर्देश दिए जाने लगे कि आप बाहर आइए, आप बाहर आइए, पर वो आने तैयार नहीं थे। ऐसे में के पी एस गिल को, ajit doval को, उस टाइम की जो security एजेंसीज थी उनको लगा कि लगता है फिर हरमिंदर साहब में कहीं गोला बारूद ना चलाना पड़ जाए। फिर कुछ देर के बाद वहां पे किसी एक आतंकवादी ने सफेद कपड़ा या शायद अपनी पग खोल के या कोई कपड़ा रुमाल वो खिड़की से बाहर दिखाया। वो दिखाने के बाद के पी एस गिल खुद golden temple के अंदर गए और अंदर जाने के बाद उन्होंने उन आतंकवादियों को समझाया, उन्हें भरोसा दिलाया और फिर वो उन आतंकवादियों को लेकर बाहर आए। ये पूरा जो operation black thunder था एक जज्बे का पूरा ऑपरेशन था। Ajit Doval, के पी एस गिल और भी जो बाकी सारे अधिकारी जो उस पर काम कर रहे थे, उन्होंने बहुत सूझबूझ, समझदारी से और प्लानिंग से उस पर काम किया। इससे समझ आता है कि कोई भी ऑपरेशन हो वो जब तक कि प्रॉपर प्लानिंग से ना किया जाए वो फेल हो सकता है। वही Ajit Doval जो हमारे आज N S A चीफ हैं, उनकी बहादुरी के किस्से मतलब if you go into detail उतने ज्यादा हैं कि क्या बताएं। और बात operation black thunder पर यहीं खत्म नहीं होता। Operation black thunder से पूरे पाकिस्तान का आतंकवाद खत्म हुआ। उसको खत्म करने के लिए भी कहते हैं Ajit Doval का एक बहुत बड़ा रोल था। Ajit Doval और उनकी टीम ने वो लोग जो यू एस ए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया से इन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फंडिंग करते थे, उन उन फंडिंग करने वाले लोगों का पता लगाया, उन हवाला नेटवर्क्स का पता लगाया और फिर धीरे धीरे करके रॉ के एजेंट्स के थ्रू उन जो लोग वहां से फंडिंग कर रहे थे, जो बिजनेसमैन थे, जो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यू एस में बैठे हुए थे, उनको किस तरीके से प्रेशराइज किया गया कि वो ये डोनेशन, ये फंडिंग बंद करें। और धीरे धीरे जब फंडिंग बंद हुई तो ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस भी बंद हो गए। और आज Punjab एक खुशहाल प्रदेश है, ये हम सब जानते हैं। तो ये थी कहानी operation black thunder की। अगर पसंद आई हो तो दोस्तों कमेंट में एक सल्यूट जरूर लिखना, एक भारत का तिरंगा जरूर भेजना, लाइक जरूर करना और इस पूरी कहानी को शेयर करना, क्योंकि लोग ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में तो बहुत शेयर करते हैं जो कि एक फेल्ड ऑपरेशन था, लेकिन जो एक सक्सेसफुल ऑपरेशन रहा operation black thunder, इसके बारे में लोगों को नहीं पता। Ajit Doval की इतनी बहादुरी वाला किस्सा लोगों को नहीं पता। तो दोस्तों इस पूरे वीडियो को शेयर जरूर करना। नमस्कार, जय हिंद।